हीरा सिंह नाभा का जन्म बदरू खान जींद में 18 दिसंबर 1843 को सुखा सिंह के दूसरे बेटे पटियाला, जींद और नाभा के शाही सिख फुलकियान वंश की एक दूर शाखा में हुआ था। उनके प्रारंभिक जीवन के बारे में बहुत कम जानकारी है। एक छोटे से ग्यारह तोपों वाले राज्य नाभा पर फुलकियान वंश का शासन था, जो युवा राजा भगवान सिंह की तपेदिक से मृत्यु के बाद विलुप्त हो गया। राजवंश की शेष दो पंक्तियों पटियाला और जींद के शासकों ने ब्रिटिश सरकार के साथ मिलकर हीरा सिंह गोसल को नाभा गढ़ी सिंहासन के उत्तराधिकारी के रूप में तय किया। हीरा सिंह 9 जून 1871 को नाभा के सिंहासन पर बैठे और एक लंबा और सफल शासन शुरू किया, जो नाभा को आधुनिक युग में ले गए। महान स्मारकों और सार्वजनिक भवनों का निर्माण किया गया। सड़कों, रेलवे, अस्पतालों, स्कूलों और महलों का निर्माण किया गया और एक कुशल आधुनिक सेना की स्थापना की गई, जिसने दूसरे अफगान युद्ध और तिहार अभियान के दौरान उसकी ताकत दिखाई। साथ ही सरहिंद में एक सिंचाई नहर के निर्माण के साथ कृषि फली फूली और नाभा ने जल्द ही गेहूं, चीनी, दालें, बाजरा और कपास की भरपूर फसल पैदा की। इस प्रकार राज्य को अपने भू राजस्व आकलन के मूल्य में वृद्धि करने में सक्षम बनाया। हीरा सिंह के सुधारों के परिणामस्वरूप 1877 में नाभा को तेरह तोपों की सलामी दी गई और हीरा सिंह को स्वयं भारत की महारानी द्वारा स्वर्ण पदक से अलंकृत किया गया और दो साल बाद जीसीएसआई के साथ नाइट की उपाधि प्राप्त की। 1894 में हीरा सिंह को राजा ए राजगन की उपाधि दी गई और 1898 में उन्हें 15 तोपों की व्यक्तिगत सलामी दी गई। उन्हें 1903 में जीसीआईआई नियुक्त किया गया था और अगले वर्ष ब्रिटिश भारतीय सेना में चौदहवें किंग जॉर्ज ने फिरोजपुर सिखों का कर्नल बनाया था। अपनी मृत्यु से केवल एक पखवाड़े पहले हीरा सिंह को नाभा के महाराजा के पद पर पदोन्नत किया गया था। हीरा सिंह की क्रिसमस की पूर्व संध्या 1911 पर हीरा महल में मृत्यु हो गई। चार दशक के शासनकाल के बाद अड़सठ वर्ष की आयु में उनके इकलौते पुत्र रिपुदमन सिंह गोसल को उनका उत्तराधिकारी बनाया गया। प्रिंस ऑफ वेल्स स्वर्ण पदक 1876 में, भारत की महारानी पदक 1877 में, Knight Grand Commander of the Order of the Star of India 1879 में, Knight Grand Commander of the Order of the Indian Empire 1903 में, दिल्ली दरबार स्वर्ण पदक 1903, दिल्ली दरबार स्वर्ण पदक 1911।